तो हेलो गाइज वेलकम बैक तो अनदर वीडियो तो गाइज आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आप लोग कैसे अपने खुद के लिए एक मस्त वाला सेंसिटीविटी बना सकते हो मतलब उसके लिए जारा कुछ नहीं चाहिए आपको थोड़ा सा हल्दी थोड़ा सा अध वीडियो बनाने के लिए और किया तो गाइस इस वाले वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे अपना जाइरोस्कोप सेट कर सकते हो अपने फोन में हो या फिर आइपेड में हो क्योंकि यार मुझे एक्सपिरियेंस है पहले मैं फोन प्लेट अभी मैं iPad player बन चुका हूँ तो मुझे दोनों का experience है बहुत अच्छे से कि आप लोग कैसे अपना sensitivity अपने तरीचे से set कर सकते हो और अपना gameplay सुधार सकते हो तो गाई सबसे पहले हम लोग बात करने जा रहा है इन पांतों settings के बारे में जो आपको मिलता है जो कि है low, mid, high, most used or season expert तो यहाँ पर सबसे अच्छा वाला मैं recommend जो करूँगा वो की है season expert क्योंकि season expert वाला में क्या है कि season में सबसे जो अच्छे player होते हैं जिनका gameplay अच्छा होता है kills अच्छे निकलते हैं तो उन लोग का जो sensitivity है उनको सबको मिला जुला के एक आपको मतलब एक बना के दिया जाता है गेम की तरफ से जो कि आप खेल सकते हों जिसमें और most use भी आप लोग use कर सकते हों क्योंकि most use में जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले senses है वो ही यहाँ पर आपको कुछ मिला जुला के आपको यहाँ पर recommend किया जाता है तो गाइस अभी हम लोग बात करने जा रहा है camera sense के बारे में तो camera sense का मतलब यह है कि जब आप बीना fire button का use के अपने screen को gyroscope के मदद से move करते हो या तो ADS के मदद से move करते हो उसको camera sensei बोला जाता है अगर आप iPad player हो तो यह वाला sensei आप आराम से use कर सकते हो मैं यह sensei बहुत सालों से use कर रहा हूं यह मेरे हाथ में तो अच्छी तरह से bed गया है बस आपको भी sensei में इस वाले camera sensitivity में थोड़ा सा practice करना है आपका भी heart बैच जाएगा और phone uses यह वाला sensei भी आप use कर सकते हो आपको बस training ground में जाके इसको थोड़ा सा आगे पिछे करके अपनी तरह के सेट करना है अगर आप भी iPad player हो तो यह वाला sensei आप भी use कर सकते हो और इसमें थोड़ा सा practice करके इस sensei को आप master कर सकते हो और अगर आपको खुद का gyroscope sensitivity चाहिए तो आप इस वाले sensitivity में से थोड़ा सा idea लेके आप training ground में जाके बिना grip के gun में तारे sensei को use करके आप try कर सकते हो कि कौनसा कौनसा आपके लिए ज्यादा favorable रहेगा उसके इसाब से देख सकते हो आप लोग और अपना एक sensei बना सकते हो आराम से बस आपको बस यह धियान में रखना है कि जब attachment आप use मत करना किसी भी गन में बिना attachment के आप spray मार के देखना red dot में हो या 6x में हो या 3x में हो या 4x में अगर stable है तब यह वह sensei आप वहाँ पर use करो तो गाइस यही था आज के लिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो please guys make sure to like, share and subscribe और मिलता है फिर किसी दूसरे आपके लिए बाइबाइबाइबाइबाइबान